जैहें साथ हो CISF HCM and ASI की एंसर किया चुकी है आप लोगों ने अपनी एंसर की चेक कर ली होगी अब यहाँ पर हम बात करेंगे इसके कट अप के बारे में कि सेफ इसकोर क्या हो सकता है टाइपिंग के लिए और फाइनल कितना जा सकता है रिएल डेटा हो सकता है उसी की बे टाइपिंग के लिए कितना होगा तो वह सारी चीजे आज की वीडियो में डिसकस करेंगे वीडियो को पूरा लाक्ष तक देखेगा और चैनल पर पहली बारा है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि अभी टाइपिंग का डेट भी बहुत ही जल्द आने वाला है तो जैसे ही टाइपिंग का डेट आएगा जो भी आगे का अपडेट होगा हम आपको इनफर्म करते रहेंगे तो चैनल पर पहली बारा है तो सब्सक्राइब कर लेजेगा लेटेस्ट अब्डेट आपको यहां पर मिलता रहेगा आपके सेलेक्शन तक हम आपको जनकारी और 85 प्लस तो और भी कम लोग है 90 प्लस तो हलांकि उनका सेलेक्शन निश्ची था जिनका 90 प्लस होगा देखे सबसे पहले आपको पता होगा किसमें जो कटाफ लगता है वो आल इंडिया लगता है इस्टेट वाइज नहीं लगता किन्तु हां जनरल का अलग लगता है और तो ये बिल्कुर सेफ स्कोर होगा राइ स्कोर अभी देखे नॉमलाजेशन होगा ये तो राइ स्कोर के बेस पर लोगों ने पोल किया है लोगों ने हमें बताया है तो अभी नॉमलाजेशन होगा और नॉमलाजेशन में अच्छे खासे नंबर वढ़ते हैं सियाई से फा होने की जरूओत नहीं है कि हमारे इतने कोश्चन इस सिप्ट में गलत दिये हैं तो बहुत साल लोगों ने objection किया होगा तो वह आपका number जब आपका scorecard आएगा उसमें एड़ होके आएगा तो देखें ये तो विल्कुल सेफ इसको रहेगा अगर आपके टीफोर प्लस बन रहे हैं तो आप किसी भी काटेग्री से आते हैं हलांकि और category का कम जाएगा अभी मैं वो भी बता देता हूँ किन्तु बिल्कुल safe अगर आप खुद को समझना चाते हैं 24 प्लस पर आप खुद को safe समझ सकते हैं अभी यहाँ पर हम बाग कर लेते हैं tapping के लिए कितना जा सकता है इसके बाद कितना बढ़ सकता है तो देखे यह typing के लिए cut up हो सकता है क्योंकि देखे इसमें वेकंसी 540 पोस्ट है और जो 2019 की वेकंसी थी उसमें जो है 439 पोस्ट थी 439 पोस्ट 2019 में थी इसका 89 गया था tapping के लिए cut up इसका offline पेपर था इसका online पेपर था और 2019 के मुकाबले थोड़ा सा अच्छा था किन्तु लगबग उतना ही था थोड़ा सा लेबल इसमें थोड़ा सा बहुत दिन नॉर्माल कह सकते हैं कि थोड़ा सा अ लेबल इसमें था अभी देखे इसका जो cut up हो सकता है tapping के लिए वह 55-78 के बीच हो सकता है देखे 540 कंडिड है तो इसमें ज्यादा लोग बुला जाएंगे लगबग 15 गुना लोग बुलाएंगे तो ज्यादा लोग हो जाएंगे पर यह cut up हो सकती है पचाटा से अठाटा क के बीच हो सकता है स्टी का सरसर से कातर के बीच यह cut up हो सकता है और यहाँ पर EWS का भी लगबख सेम रहता है या फिर इससे थोड़े बहुत कम भी बन रहें तो आप लोग अपने टैपिंग के तयारी करते रहें क्योंकि टैपिंग में बहुत सारी लोग बाहर होते हैं तो टैपिंग आपको अच्छे से करनी है अगर इस रेंज के बीच आफके नमबर आते हैं बाकी देखे 4-5 नमबर इसके बाद फाइनल भी बढ़ सकता है ज्यादा नहीं अगर ये डिपेंड करेगा कि टैपिंग में कितने टैपिंग पास हो रहे हैं तो आप यह माल के चली कि चार से पांच नंबर तर टैपिंग के बाद भी बढ़ सकता है तो यहां पर अगर अगर 78 है तो आप यह माल सकते हैं कि 83 तक हो सकता है हलांकि नामलाजिसन में अगर यह सबके बढ़ाते हैं फिर तो यह और कटाफ बढ़के जाएगा अगर यह सबके घटाते बढ़ाते हैं तो इतना रह सकता है 85 की आसपास आपका कटाफ रह सकता है अगर किसी के घटाते हैं किसी के बढ़ाते हैं किसी सिप्ट में यह कम भी कर करते हैं बागी अगर सबढ़ा देंगे तो दस सबका बढ़ाना पड़ेगा जिसका तो एक अगर नंबर बन रहें तो आफ टैक्पिंग करने पूर आपकी कितने नंबर नहीं आप हमें कॉमेंट में बताइगा चले मिलते हैं वीडियो में तब تक लिए हैं